Welcome to my channel True Medical. दोस्तों, आज हम रिव्यू करेंगे बहुत ही बढ़िया dexorange capsule ke upar. इस video में आपको कंप्लीट जानकारी मिल जाएगी dexorange capsule के बारे में, इस कैप्सूल के बेनिफिट, साइड इफ़ेक्ट, यूज़ और प्रिकॉशंस। इस video को देखने के बाद dexorange capsule का आपके मन में किसी तरह का कोई भी डाउट नहीं रहेगा। तो चलिए video को शुरू करते हैं। video शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें, जिससे आने वाले सभी लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहे। Dexorange capsule Franco Indian pharmaceutical company के द्वारा बनाया जाता है और 30 कैप्सूल की इसकी एक छोटी सी बोतल होती है। एमआरपी इसका एक सौ अट्ठाईस रुपये के करीब होता है। dexorange capsule आज के टाइम में बहुत ज़्यादा फेमस है। इस कैप्सूल को हम ओटीसी भी बोलते हैं। ओटीसी मतलब करीब करीब सभी मेडिकल स्टोर पर मिल जाता है। इंग्रेडिएंट की बात करें तो इसके अंदर ferric ammonium citrate, elemental iron, vitamin B twelve, folic acid, zinc sulphate, elemental zinc. Elemental zinc इसमें मेजर कंडीशन में होता है। अब बात करते हैं इसके कुछ बेनिफिट के बारे में। डेक्सोरेंज हेमेटेनिक कैप्सूल है जिसके बहुत ही बढ़िया फ़ायदे होते हैं, जैसे आयरन की कमी, एनीमिया, एनीमिया मतलब खून की कमी। खून की कमी होने की वजह से हमारी बॉडी में बहुत सारी बीमारी हो जाती है। खून की कमी होने से पैरों में दर्द रहता है, पेट खराब रहता है, भूख नहीं लगती है, खाना भी डाइजेस्ट नहीं होता। यहाँ तक कि पेप्टिक अल्सर और पाइल्स की कमी भी खून की कमी की वजह से ही होती है। तो ऐसी कंडीशन में हम dexorange capsule को यूज़ करते हैं। और जनरल वीकनेस में भी इसका बढ़िया रिजल्ट होता है। जनरल वीकनेस मतलब थकान होना, चलते फिरते चक्कर आना, आंखों से धुंधला दिखाई देना, बहुत ज़्यादा कमजोरी आना, सुस्ती आना, काम करते टाइम बहुत ज़्यादा थकान होना, तो ऐसी कंडीशन में भी dexorange capsule का बहुत ही बढ़िया रिजल्ट होता है। इसके अलावा प्रेगनेंसी के दौरान भी बहुत ज़्यादा ब्लड लॉस होता है, तो प्रेगनेंसी में भी इस कैप्सूल को ईजिली यूज़ करते हैं। और एक बात मैं और क्लियर कर देता हूँ, बहुत से पर्सन इस कैप्सूल को मोटा होने के लिए यूज़ करते हैं, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। हाँ, ये कह सकते हैं dexorange capsule बॉडी की सारी रिक्वायरमेंट को अच्छी तरीके से पूरी कर देता है, जिससे हमारी बॉडी पूरी तरीके से फिट हो जाती है। dexorange capsule बॉडी में एनर्जी को इंक्लूड करता है, मोटा बिल्कुल भी नहीं करता है। तो ये थे इसके कुछ बेनिफिट। अब बात करते हैं डोज के बारे में। डोज की बात करें तो एक कैप्सूल रोज़ाना सुबह शाम खाना खाने के बाद ले सकते हैं और बारह तेरह साल से छोटे बच्चे इस कैप्सूल को ना यूज़ करें।
तो ये थी इसकी कुछ सिंपल डोज। अब बात करते हैं प्रिकॉशंस यानी सावधानियाँ। dexorange capsule की ओवरडोज ना ले और किसी भी मेडिसिन को यूज करने से पहले एक बार उसकी एक्सपायरी चेक कर ले और dexorange capsule को कभी भी खाली पेट ना खाए। तो ये थे इसकी कुछ प्रिकॉशंस। अब बात करते हैं साइड इफ़ेक्ट के बारे में। इस कैप्सूल के भी साइड इफ़ेक्ट सामने आ जाते हैं, जैसे allergy, loose motion, stomach pain, इस तरह के साइड इफ़ेक्ट सामने आ जाते हैं। उम्मीद करता हूँ पूरी जानकारी आपकी समझ में आ गई होगी। तो ये थी dexorange capsule से रिलेटेड कुछ जानकारी। आज की video में बस इतना ही। मिलते हैं किसी नई video के साथ। video पसंद आई video को लाइक करें और channel को सब्सक्राइब करें।